वेल्कम तू न अब डेली सेशन तर्णिंग ओफ बैग्ग्राउंड अप्स विंडोस 10 प्रेजेंट बाई मृतियु जय कुमार हेलो फ्रेंड्स तो आज के इस टूटोरियल में सिखेंगे कि विंडोस 10 में बैग्ग्राउंड अप्स को कैसे टर्न आफ करते हैं क्या होता है जब हमारा कंट्रूर्टर अन होता है जवार कंट्रूर्ट अन करते हैं तो बहुत सारे अप्स बैग्ग्राउंड में ओतोमेटिक चलते रहते हैं तो उससे हमारा जो श्क्रूद स्लीवा बैक्ग्राउंड एप्लिकेशन्स को टर्न ओफ करते हैं सबसे पहले विंडो प्लस आई प्रेस करके सेटिंग में जाना है यहां पे एक बार टैब प्रेस कर रहा हूं मैं यहां पे राइट राइट एरो से मैं प्राइविसी में जाऊंगा प्राइविसी पे एंटर करूंगा वापस से एक बार और टैब प्रेस कर रहा हूं यहां पे प्राइविसी सेटिंग के सारे ओप्शन से यहां पे शो हो रहा है अब यहां पे मैं डाउन डाउन एरो से बैक ग्राउंट एप्स वाला ओप्शन दोंग रहा हूं प्राइविसी पर आपस वाला ओप्शन दोंगा उस पे मैं एंटर करूंगा यहां पर हम अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं, जो भी अप्लिकेशन हमें background में turn off करना है, उसको हम turn off कर सकते हैं, tap tap से दिखते हैं अगर इस पर अगर space कर देंगे, तो सारे ही background apps turn off हो जाएंगे, tap press कर रहा हूं यह अलग-अलग सारे application के नाम आ रहे हैं, जिसको भी background से off करना है, उस पर space करके off कर सकते हैं alarms and clock button on to activate press space bar, calculator button off to activate press space bar, camera button on to activate press space bar, candy crush friends button off to activate press space bar, connect button on to activate press space bar, farm hero saga button off to activate press space bar, feedback up button on to activate press space bar, get help button on to activate, improve music button off to activate press space bar, mail and calendar button on to activate press space bar, maps button off to activate, messaging button on to activate press space bar, इस तरह से जिस application को भी हम चाहते हैं कि background में on ना रहे, तो उसको हम off कर देंगे space bar से और फिर वो background में show नहीं होगा, तो उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, फिर मिलेंगे next tutorial के साथ, if you like the video, don't forget to like, comment, share and subscribe to our YouTube channel.